वेल, दिर स्टुडेंट्स, मैसेल्फ दॉक्टर आशीश गर्ग, एसोसियेट प्रोफेसर इन क्यमिस्टी, सेट, आरेन रुया, गवर्मन कॉलिज, रामगड शेकावाटी, डिस्ट्रिक्ट सीकर राजिस्थान, बच्चों B.S.E. पार्ट थर्ड में फस्ट पेपर रसायन, इन और्गनिक क्यमिस्टी में हमने इन और्गनिक पॉलिमर्स, सिलिकॉंस और फॉस्फिजिस स्टार्ट किया हुआ है, और आज हम पढ़ेंगे यहां पर सिलिकॉंस बनाने के मैथट्स, देखें बच्चों इसमें हमने जो मैथट्स बनाएं हैं, उसके अंदर हम यहां पर बना रहे हैं, इस तरह के, CH3, होल्ट्वाइस, SI, CL2, यह हमारा प्रॉमिनेंट कंपाउंड है, दिस इस दा, डाइमिथाईल, डाइक्लोरोसीलेन, मैंने इससे, पिछली क्लास में, आपको बताया था, कि किस तरह से, मिथाईल, ट्राइक्लोरोसीलेन, डाइमिथाईल, डाइक्लोरोसीलेन, इसी तरह से, ट्राइमिथाईल, क्लोरोसीलेन, इनका फॉर्मिशन होता है, और इनका, जब हम हाइड्रोलाइसिस करते हैं, तो यह दो सी यल हाइड्रोलाइसिस करने पर ओएच गुरुप से रिप्लेस होती हैं और हमें डाइमिथाइल इस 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 सिलीकॉन सिलीकॉन यहां पर जो इस तरह की कंपाउंड होते हैं मतलब डाइमिथाइल डाइक्लोरो सीलीन इनका जब हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो हमें मिलते हैं इस तरह के डाय हाइड्रोक्सी सीलेंस और ये डाय हाइड्रोक्सी सीलेंस बच्चो ये दो मॉलिक्यूल जुड़कर के और सिलिकन, ऑक्सिजन, सिलिकन इस तरह के बॉंड वाले सिलिकॉंस का दिर्मान करते हैं बच्चो मैंने पार्ट 6 के अंदर चैन सिलिकन के बारे में बात की थी, चैन सिलिकॉंस के बारे में बात की थी, रिंग के बारे में बात की थी और मैंने क्रॉस नैट सिलिकॉंस के बारे में बात की थी, तीन तरह के सिलिकॉंस, पार्ट 6 में जब मैंने सिलिकॉंस स्टार्ट किया था तो बच्चों देखिए हम यहां पर जो method of synthesis पढ़ेंगे उन method of synthesis में इस तरह के this is the dimethyl dichlorosiline हम इनके निर्मान का बदी पढ़ेंगे और इनसे आसानी से यह बनते हैं और यह बच्चों क्या होता है इसके अंदर यह दो units आपस में जुड़कर के यह तीन units यहां पर silicon oxygen silicon oxygen silicon इस तरह के bonds बनते जाते हैं और silicon silicon के उपर इसको हमें इस तरह से बताना चाहिए यहां पर silicon ये आर ये आर वेक्ट इस इस आपको इस तू चल इस रिपलेस्ट इस वेच्ट प्लस यहां पर इस तरह से रिमूबल अब वाटर मॉलीकूल और ये बच्चों सिलीकन ये सिलीकन ऑक्सीजन इस तरह से बच्चों ये रिंग यू नो चैन श्रंखला बनती जाती है यां इस नियुक के श्रंषट पॉलीकं इनार्गनीक पॉलीवर जिसकी हम बात कर रहे हैं यहां पर फिर्स्ट मैथेड इस में है डैरेक्ट और ये अलग-अलग प्रकार किया होंगे, मैं आपको आगे इसमें बताता हूँ, तो बच्चो यहाँ पर हम direct silicon process के अंदर methyl chlorosiline, तो बच्चो देखिए methyl chlorosiline बनाने की महपूर्ण विधी, यह जो बनते हैं, इनके बनाने की यह एक important method है, और इसमें करते क्या हैं बच्चो, यहाँ पर silicon powder के साथ, methyl chloride, इन दोनों को copper के उपर, 300 degree centigrade temperature पर पास करते हैं, तो बच्चो इसमें silicon powder के साथ, 10% copper powder मिला करके, इसमें copper, work as a catalyst, copper powder मिला करके, 300 degree centigrade temperature पर, methyl chloride की वाश्प को प्रभावित, बच्चो, methyl chloride इतने degree temperature पर, obviously, methyl chloride वाश्प में बदल जाएगा, तो, direct silicon process के अंदर, हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पर methyl chloro-silin का sensation कर रहे हैं, और methyl chloro-silin बनाने के लिए, silicon powder, silicon के साथ, copper powder मिला करके, उसके उपर, methyl chloride की वाश्प, क्योंकि temperature कितना है, यहाँ पर, 300 degree centigrade, जब गुजारते हैं, तो, हमें मिलता है, यहाँ पर, dimethyl, SICL, यानि, methyl chloro-silin, अलग, अलग, अनुपात के अंदर बनते हैं, लेकिन, प्रमोख रूप से, dimethyl, dichloro-silin, प्रमोख रूप से बनता है, तो, बच्चों, यहाँ पर, dimethyl, dichloro-silin, में, यहाँ पर, ME का मतलब, मिथाईल, में प्रोडेक्ट है, जो की, 50% तक, यहाँ पर, formation होता है, बच्चों, this reaction is a, exothermic, उश्मा, यहाँ पर, बाहर निकलती है, उश्मा, शेपी क्रिया है, और यह क्रिया, इस प्रकार से, संपन होती है, बच्चों, methyl chloride, copper के साथ, reaction करता है, और यहाँ पर, इस तरह से, methyl, copper के साथ, organometallic compound का formation होता है, this organometallic compound, methyl, copper, बच्चों, methyl radical, यह, एक तरह से, free radical reaction है, methyl, free radical, यहाँ निकलता है, और बच्चों, यहाँ पर, methyl, free radical and copper, बच्चों, this QCL, silicon के साथ, react करता है, and then formation of SICL, बच्चों, यहाँ पर ME, यह जो ME है, this react with, मैं आपको एक बार फिर बता दूँ, बच्चों, this reaction is the free radical reaction, क्योंकि यहाँ पर, यह देखिए, मैंने लिखा है, यहाँ पर, यह जो mode of reaction है, देखिए, यहाँ पर, methyl का copper के साथ जुड़ना, the formation of organometallic compound, यहाँ पर यह organometallic compound, this forms ME plus copper, methyl, methyl, this is the free radical, right, now this CuCl, यह बच्चों क्या होता है, react with silicon and formation of SICL, अब बच्चों देखिए, यहाँ पर, methyl, when react with SICL, right, then formation of ME, SICL, और बच्चों, यह chain reaction आगे बढ़ती जाती है, और हमें विभिन्य प्रकार के, L-QI compounds, like, ME2, SICL2, ME, SICL3, ME3, SICL, यह विभिन्य प्रकार के, हमें compounds प्राप्त होते जाते हैं, इस प्रकार, silicon के साथ, alkyl और halogen जुड़ करके, बच्चों यहाँ पर, alkyl and halogen, जैसा मैंने यहाँ पर बताया, यहाँ पर alkyl और halogen, यह जुड़ करके, विभिन्य योग्कों का मिश्रण बनाते हैं, तो बच्चों देखिए, यहाँ पर, जैसा मैंने आपको कहा है, dimethyl dichlorosiline, this is the 50% part, यहाँ पर, methyl trichlorosiline, और trimethyl chlorosiline, यह अलग-अलग अनुपात में बनते हैं, बच्चों देखिए, यहाँ पर, जैसा मैंने आपको बताया, कि हमने यहाँ पर काम में लिया है, methyl chloride की reaction, किसके साथ कराते हैं, silicon plus copper powder की साथ, 300 degree centigrade temperature पर, यहाँ पर, बच्चों देखिए, methyl chloride और HCL की composition को, देखो बेटा, ऐसा है कि, यहाँ पर हमने लिया है, methyl chloride, silicon, copper powder, और यहाँ पर हम काम में क्या ले रहे हैं, methyl chloride, HCL, और silicon, and catalyst हमारा वोई copper powder है, यहाँ पर methyl chloride और HCL का मिशनण, इस mixture को, copper powder की उपर, जिसमें silicon मिला हुआ होता है, 300 degree centigrade temperature पर पास करते हैं, तो बच्चों हमें, ME-SI-CL3, इसी तरह से हमें मिलता है, ME-2-SI-CL2, जैसे मैंने उपर लिखा है, है ना, देखो पेटा, silicon tetrachloride, SI-CL4, अब इसमें से, एक-एक, CL, replace करते जाओ, methyl group से, तो the formation of, ME-SI-CL3, next, ME-2-SI-CL2, next, ME-3-SI-CL, इस तरह से बच्चों, अलग-अलग, ratio में, compounds, अनुपात में, योगिक, बनते, जाते हैं, देखें, बच्चों, यहां पर, alkyl halide, this is, sorry, this is the aryl halide, phenyl group है, है ना, तो इसे हम कहते हैं, arines, this is the aryl halide, तो aryl halide की, silicon के साथ reaction, बच्चों, 500 degree centigrade temperature, राइट, and we are taking, दो तरह के catalyst, एक लिया हमने copper, और एक लिया silver, अगर copper है, then the temperature is 500 degree centigrade, while in the presence of silver, temperature is 400 degree centigrade, तो बच्चों, यहां पर formation होता है, pH 2, SiCl2, so this is the formation of diphenyl, dichlorosilin, इनका formation होता है, और जैसा मैंने आपको बताया, कि यहां पर यह Cl, OH ग्रुप से जलब भटन कराने पर, आसानी से replace होता है, और replace होकर के, यह silicon की chain, ring, यह cross net structure, फॉर्म करते हैं, तो बच्चों, यह हमारा पहला method है, यह direct silicon process, आप देखते हैं, यहां पर, इस इस दा, एरोमेटिक, इसको कहते हैं, एरोमेटिक सीलेशन, हिंदी में, यह ना, इस इस दा सीलाइलेशन, इस दा एरोमेटिक सीलाइलेशन, बच्चों, हम बना रहे हैं आपर, एरोमेटिक सीलेश, इस, राइट, देखो बेटा, मैंने शुरू में आपको यह बताया था, कि किस तरह से हम, एलकाइल और एराइल, यह मैंने बिग्री में कहा था आपको, हमने यहां पर लिया है, एलकाइल, डाइमिथाइल, डाइक्लोरो, सीलेशन, इस इस दा, तो बच्चों क्या होता हैं आपर, कि एरोमेटिक सीलेशन बनाने के लिए, बैंजीन की रियक्शन, सिलिकॉन के साथ, 250 डिग्री सेंटिग्रीट पे, हम कराते हैं, देखो बेटा, यहां, जब हम रियक्शन कराते हैं, बैंजीन की, तो एक चीज ज़रूरी है, और वो ज़रूरी क्या है, कि यहां पर यह जो होता है, इसके अंदर यह बॉन्ड होना, बहुत ज़रूरी है, यह जो बॉन्ड है इसमें, इसके अंदर इस बॉन्ड का होना, H, सिंगल बॉन्ड, सिलिकन, इसका होना बहुत ज़रूरी है तो बच्चों यहाँ पर Phenyl Trichlorosilin यह क्या बन रहा है Difenyl Dichlorosilin हम यहाँ पर Aromatic Selin तो इसको बनाने के लिए Benzene की reaction यहाँ पर हम कराते हैं बच्चों Silicon Cluride के साथ और यहाँ पर 250 degree centigrade temperature पर और यहाँ पर बच्चों जखिए Catalyst जो होते हैं उत्प्रिरक उनका काम्या करते हैं Lewis acids Like BF3, like AlCA3 These Lewis acids Act as a catalyst तो बच्चों यहाँ पर Formition क्या होता है Phenyl Trichlorosilene Diphenyl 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 इस प्रकार से हम Celilation के थू Aromatic Silicons का Synthesis करते हैं बच्चों यहाँ पर तीसरा method देखिए Third method में हम क्या देखते हैं कि Celane Olefinic Addition Reaction बच्चों यह बड़ा important है कि यहाँ पर Again Same thing We are taking Right यहाँ पर SIH बंद का होना बहुत जरूरी है हमने लिया है Trichlorosilene और इसमे यह कब reaction करेगा जब इसके अंदर इस तरह का bond होगा तो मैंने पहले ही लिखा है यहाँ पर कि Silicon Hydrogen बंद योक्त Celane Compound ऐसंत्रप्त अलकीन या फिर अलकाइन के साथ योकात्मक अभी क्रिया करके Organo Celane Compound बच्चों यहाँ पर हो क्या रहा है कि Carbon Organic Group Is Added with the Celane So the formation of Organo Celane जैसे हमने का था Organo Metallic Compound उसी तरह से Organo Celane Compound और यहाँ पर क्या हो रहा है ऐसे Compounds जिनमे SI Single Bond H यह Bond होता है वो क्या करते हैं अलकीन के साथ और अलकाइन के साथ जोकी Unsaturated ऐसंत्रप्त होते हैं इनके साथ Reaction करते हैं और बच्चों इस तरह से यहाँ पर You know This Hydrogen This Hydrogen You know This Hydrogen Is Attached with this And Formation क्या हो जाएगा यहाँ पर और यह इस इस तरह से Bond Form जाएगा आप देखे बच्चों यहाँ इस तरह से यहाँ पर Formation हो जाएगा इस तरह के Silane का Formation होगा बच्चों के बिना यह Reactions 200 से 300 degree centigrade टाप पर संपन्ध होती है In the absence of catalyst और Important चीज़ क्या है Paroxide या Sunlight बच्चों Paroxide या Sunlight का आते ही This is the free radical part है ना तो या तो Paroxides या Sunlight की उपरसिती में यह अभिक्रिया सामाने टाप पर भी संभव हो जाती है इस तरह से बच्चों हम पढ़ते हैं कि Selene और Oliphynic Addition Reaction किस तरह से Silicons का formation होता है यहां पर Alkyns या Alkyns के साथ अभिक्रिया करने पर Now the fourth method बच्चो From Grignard Reagent Green Yard अभिक्रमक से तो बच्चों देखिए कि Green Yard अभिक्रमक हमें पता है RMGX या C6H5MGX तो Green Yard अभिक्रमक और Silicon Tetraklodrite इनकी Reaction कराने पर Alkyl या Arryl Derivative आसानी से बनते हैं देखो बटा ऐसा है कि RMGX की Reaction SiCl4 तो यहां क्या बनेगा RSiCl3 या फिर क्या बनेगा R2 SiCl2 1-1-Cl Alkyl Group से Replace होता जाता है और आगे क्या बनेगा R3 SiCl इस तरह से बच्चों यहां पर जो Compounds बनते हैं वो विविन्न रेशों में बनते हैं लेकिन मैं आपको एक बात बता दूँ कि इसके अंदर सबसे जो Prominent होता है वो होता है दिस वन Dimethyl, Dichlorosilin जैसे यहां पर 50% बन रहा है सबसे ज़्यादा Stable होता है तो इसका निर्मान सबसे ज़्यादा यहां पर होता है दिस अगें वन इंपॉर्टन थिंग बच्चों देखिए यहां पर हमने SiCl4 की जगे काम में क्या लिया है Et का मतलब है This is the O C2H5 बच्चों C2H5 O H को हम क्या कहते है Ethyl Alcohol और C2H5 O- को हम क्या कहते है Ethoxide This is the Tetra Ethoxy Selene तो बच्चों देखिए Tetra Ethoxy Selene हमें बनाना क्या है Alcoxy Selene तो Tetra Ethoxy Selene की reaction Grignard Reagent के साथ और यहां मैं आपका बता दूँ बच्चों एक बड़ी important चीज क्या है Reactants must be pure and dry अभी कर्मक यहां पर शुद एवं शुष्क होने चाहिए तो बच्चों यह Tetra Ethoxy Selene When react with Grignard Reagent तो बच्चों यहां क्या बनेगा देखिए RxSiO80 whole 4 minus X यहां बच्चो 1 तो यहां पर 1 तो हो जाएगा whole twice एरी बात का ध्यान रखना क्या बन गया RsiO80 whole twice जदी हमने लिया R2 तो यह क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा तो क्या बन गया R2 SiO80 whole twice बेटा सेम रेशो बिलकुल इसी तरह से बनता जा रहा है बिलकुल इसी तरह से इस X और 4-X के लिए परिशान मत होना यहां पर मैं आपको फिर बता दूँ एक बार R बराबर 1 तो यहां पर यह क्या होगा? 3 क्योंकि silicon की कितना है? वैलेंसी कितनी है? 4 R बराबर 2 तो यह ethoxide कितना होगा? 2 R बराबर 3 ethoxide single जैसे हम इसके अंदर देख रहे हैं R बराबर 3 तो यहां पर बच्चो CL1 इसी तरह से यहां पर ethoxide C2H5O- तो बच्चो यह मैंने आपको siliconS बनाने के लिए 4 मैथड बताएं हैं और इन 4 मैथड के अंदर हमने methyl chloro-silin इनको बनाने का हमने chloro-silin से siliconS आसानी से निर्मित किये जा सकते हैं बच्चो मैं next part में part 8 के अंदर आपको अभी कुछ synthesis बाकी हैं उनको मैं discuss करूँगा तो that's all in this lecture Thank you यज़ो जड़र कि ऐनों geçक क्याकी हैं झाल